दोस्तों नमस्कार, मेरे YouTube channel Navnutan Rasoi में आपका स्वागत है। मैं आप लोगों के साथ एक रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। अच्छा लगे तो शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। और हाँ दोस्तों, बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर दीजिए, उससे होगा जो भी वीडियो डालूँगी वो सबसे पहले आप तक पहुँचेगा। दोस्तों कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाले हैं फ्राई करने के लिए sevaiyan को। वैसे तो ये रोस्ट है पहले से ही, फिर भी हम थोड़ा सा गरम करेंगे। ज़्यादा घी नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है। और अब यहाँ पे डाल रहे हैं हम दूध। जैसे अगर एक कटोरी वर्मीसिली है sevaiyan तो हम वहाँ पे पाँच कटोरा दूध डालेंगे। अब इसको अच्छे से उबालेंगे। इसको बहुत नहीं पकाएंगे, नहीं तो बिल्कुल पक जाएगा तो फिर उतना अच्छा नहीं लगेगा। अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं शुगर फ्री। सब में शुगर फ्री नहीं डालेंगे और ना तो सब में चीनी डालेंगे। आधे में शुगर फ्री डालेंगे और आधे में हम यहाँ पे चीनी डालेंगे। अब इसको थोड़ा सा हिला के मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे हम शुगर फ्री को थोड़ा मिला लेंगे ताकि चीनी मिठास जो है अच्छे से घुल जाए पूरे में। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा शुद्ध घी डाल रहे हैं। बनने के बाद थोड़ा सा पहले फ्राई के समय डाले थे और थोड़ा सा बनने के बाद ये बहुत ही अच्छा लगता है ऊपर से घी डाल के खाने में।
और देखने में भी सुंदर लगता है। थोड़ा और डाल रहे हैं हम यहाँ पे घी। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, अगर आपको पसंद ना हो तो आप मत लीजिए और अगर कम लेना हो तो कम भी ले सकते हैं। और यहाँ पे डाले घिसा हुआ नारियल और यहाँ पे डाले काजू और यहाँ पे डाले फिर हम थोड़ा सा मलाई, जो कि हम sevaiyan बनाने से पहले दूध के ऊपर का मलाई उठा के रख लिए थे। ये हम ऊपर से डाले थोड़ा सा मलाई। दोस्तों, अब यहाँ पे हम सर्व करने के लिए दो बॉल में निकालेंगे। दोस्तों, हम यहाँ दो बॉल में ले लिए हैं सर्व करने के लिए। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट हो आप वो डाल सकते हैं। मेरे पास जो मुझे पसंद था हम वो डाले हैं और ड्राई फ्रूट्स में आपको जो पसंद होता हो आप वो डालिए। अब यहाँ पे डाल रहे हैं हम दूध का बना बर्फ़ी। आपके पास जो भी हो, दूध से बना बर्फ़ी हो, पेड़ा हो, आप वो डाल सकते हैं। दोस्तों, मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करिए। आपके एक लाइक से बहुत अच्छा लगता है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।
दोस्तों, अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन के घंटी को ज़रूर क्लिक कर दीजिए। उससे होगा जो भी वीडियो मैं डालूँगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। इतना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.